Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ tandoori roti की रेसिपी, वो भी तवा में। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, परफेक्ट तंदूर वाली आई है और लुक भी परफेक्ट तंदूर वाला है। यकीन मानिए ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस है जिस तरह की ये दिख रही है, और इसे बनाना बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान है। साथ ही इसके साथ बना रही हूँ dal tadka परफेक्ट Dhaba style, जो अक्सर हम ढाबे में खाते हैं, परफेक्ट फ्लेवर होगा। तो इस यमी और डिलीशियस कॉम्बिनेशन को बनाना शुरू करते हैं, जो कि बहुत ही इजी है और बहुत ही जल्दी बन जाएगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ कप आटा लिया है, लिया है हाफ टी स्पून के जितना बेकिंग सोडा, एक टीस्पून बेकिंग पाउडर, एक टीस्पून चीनी है और हाफ टी स्पून नमक, और एक टीस्पून लिया है कुकिंग ऑयल। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से आपस में मिला लेंगे और इसे मिलाने के बाद ऐड करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जो कि है दही। तो मैंने यहाँ पे घर पर जो रेगुलर दही होती है ना, उसका इस्तेमाल किया है, उससे बहुत अच्छा टेक्सचर आएगा फ्रेंड, तो वही इस्तेमाल करें। मैंने पाँच चम्मच दही लिया है और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से आपस में मिला लेंगे। और इन्हें अच्छे से मिलाने के बाद इसमें अब ऐड कर देते हैं दूध। तो यहाँ पे मैं पानी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे रिक्वायरमेंट के हिसाब से दूध को इस्तेमाल करते हुए सॉफ्ट डो तैयार किया है। पाँच मिनट इसे गुना है और अब इसे ढककर रेस्ट पर छोड़ देते हैं आधा घंटा के लिए। और देखिए मैंने यहाँ पे लिया है एक टमाटर मीडियम साइज़ का और एक टीस्पून मगज के दाने को, और इसे अच्छी तरह से पीस लेते हैं। और देखिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने दे दिया है और इसमें ऐड कर देती हूँ मेथी के दाना हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून राई, थोड़ी सी कद्दूकस की हुई अदरक और स्वाद के अनुसार हरी मिर्च बारीक कटी हुई। इन्हें कुछ सेकंड भुनने के बाद ऐड कर देती हूँ एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने चॉप कर लिया है, और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे पकने देंगे। तो जब तक वो पक रहा है मैं आपको बता देती हूँ। देखिए मैंने पहले से ही चने की दाल को अच्छी तरह से बॉईल कर लिया है, तो कुछ इस तरह से बॉईल करना है, बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है। तो इसके लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ दो विसल आने तक लो फ्लेम पर चने दाल को कुक किया है और प्रेशर खुद रिलीज़ होने दिया है। और देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है। तो इसी तरह आपको इसे पका लेना है बिना नमक के। और देखिए हमारी प्याज इतने देर में अच्छी तरह से दो तीन मिनट लगे हैं, भुन चुकी है। तो ऐड कर देते हैं अपने टमाटर और मगज वाले पेस्ट को, और उसे ऐड करने के बाद फ्रेंड ऐड कर देते हैं स्वाद अनुसार नमक, वन फोर टी स्पून हींग, लाल मिर्च का पाउडर है, ये कश्मीरी लाल मिर्च है अच्छी कलर के लिए, और आधा टमाटर इसे भी चॉप करके डाला है। इससे बहुत अच्छा टेक्सचर आएगा फ्रेंड और बहुत अच्छे टेस्ट भी आएंगे जब ये मुंह पर आएंगे, परफेक्ट ढाबा वाला टेस्ट। साथ ही ऐड कर देती हूँ एक टीस्पून भर के लहसुन का पेस्ट, और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से आपस में मिला लेंगे। और इसे मिलाने के बाद फ्लेम को लो कर देंगे और कवर करके इसे कुक होने देंगे पाँच मिनट के लिए। और पाँच मिनट बाद देखिए मसाले आपस में अच्छी तरह से भुन चुके हैं, ऑयल सेपरेट हो चुकी है। तो ऐड कर देती हूँ कसूरी मेथी, हाथों से मसल कर डालें, अच्छा अरोमा आएगा, फ्लेवर उभर के आएंगे हमारे। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से आपस में मिलाने के बाद फ्रेंड अब यहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच जितना चने की दाल को लिया है और यहाँ मिला दूँगी और इस तरह से हमें उसे घुट लेना है अपने चम्मच या करछी की मदद से, ताकि दाल जो है अच्छी तरह से इसमें मिल जाए। हम पानी का इस्तेमाल बहुत कम करेंगे, तभी जो है हमारा दाल का टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा, परफेक्ट ढाबा वाला। और इसे कवर करके सिर्फ एक मिनट के लिए पकने देंगे। और एक मिनट के बाद देखिए ऑयल सेपरेट होनी शुरू हो चुकी है। तो अब इस पॉइंट पर हम यहाँ ऐड कर देते हैं बचे हुए दाल को। ऐसा करने से क्या होगा फ्रेंड, जब हम इसमें पानी ऐड करेंगे ना तो अब और हमें दाल को घुटने की ज़रूरत नहीं है। तो परफेक्ट ढाबा वाला टेक्सचर मिलेगा, खरे खरे दाल मिलेंगे और दाल गाढ़ी भी रहेगी क्योंकि हमने दाल थोड़ी सी घुट दी है। और इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। मैंने बहुत कम पानी का इस्तेमाल किया है फ्रेंड, सिर्फ और सिर्फ हाफ कप के जितना। और ऐड किया है यहाँ पे ऊपर से एक टीस्पून भर के तड़का मसाला। अगर आपके पास वो ना हो तो आप किचन किंग मसाला का इस्तेमाल करें। और इसे कवर कर देती हूँ और तकरीबन पाँच मिनट लो फ्लेम पर इसे पकने दिया है। हल्की हल्की ऑयल सेपरेट हो चुकी है। तो इसमें फाइनली ऐड कर देते हैं फ्रेश धनिए को। तो तैयार है हमारा डिलीशियस तड़का, परफेक्ट Dhaba style. आप लुक इसका देख सकते हैं, परफेक्ट ढाबा वाला आया है ना, यकीन मानिए अरोमा भी परफेक्ट ढाबे वाली है। तो तैयार है हमारा डिलीशियस dhaba style तड़का चने दाल की, जो कि बनाना बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान था। जिसे कवर करके साइड कर देते हैं और बनाते हैं अपनी रोटी को, tandoori roti. तो देखिए तकरीबन 20 से 25 मिनट ये अच्छी तरह से सेट हो चुके हैं। तो अब लेते हैं छोटी सी लोई और इसे बना लेते हैं अच्छे से चिकना और करते हैं इसकी बेलाई। जी हाँ फ्रेंड, तो हल्का सा सूखा आटा लिया है और डस्ट करके इसे बेल लिया है। तो tandoori roti है फ्रेंड, तो बहुत ज़्यादा पतली तो इसे बेलनी नहीं है, तो हल्की मोटी रखेंगे, तभी जो है वो परफेक्ट टेक्सचर आएगा tandoori roti का। तो इस तरह की थिकनेस रखें अपनी रोटी की। और अब ऊपर से हल्का फ्रेश धनिया डाल देती हूँ, लुक भी बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा जब ये हल्के हल्के मुंह पर आएंगे। तो इसे हल्के से दबा लेती हूँ और इसे उल्टा कर देती हूँ और हल्का बेलन चला देती हूँ ताकि वो अच्छे से चिपक जाए। अब लेना है पानी और अच्छी तरह से उल्टे तरफ से हमें अच्छी तरह से पानी को लगा लेना है अपने रोटी पर। चारों तरफ अच्छी तरह से लगाएं, कहीं छोड़े ना। अब करना है इसे हाथों में लेना है और तवा पहले से गर्म होने रख दिया था और लो फ्लेम रखा है, तवा हाई गर्म था फ्रेंड। और इस पर डाल दिया रोटी और इसे अच्छी तरह से अब उल्टा करके सेकेंगे जब इस तरह की बबल आ जाए। अपने आप ये बबल आ जाएगी फ्रेंड, आपको टेंशन नहीं लेना है। अच्छी तरह से हमारे रोटी को सेक लेना है। इस तरह से तवा को घुमाते हुए आप देख सकते हैं कितना अच्छा टेक्सचर आ रहा है, परफेक्ट लुक आ रही है, ऊपर से क्रंच बन रहा है, कलर भी परफेक्ट आ चुका है। तो अब इस पे ऊपर से ऐड कर देते हैं घी या बटर और आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ पीछे से। आप देखिए फ्रेंड, परफेक्ट ढाबा वाला आया है ना या tandoori roti.
या तंदूर वाला, जो कि हमने सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल तवे पे बनाया है घर वाले। तो तैयार है हमारा tandoori roti और तड़का हमने पहले से तैयार करके रखा है। कितना इजी था इसे बनाना, आप इसका लुक देख सकते हैं, टेक्सचर देख सकते हैं। बेस्ट कॉम्बिनेशन, परफेक्ट ढाबा वाली tandoori roti और हमारे दाल तड़के, जिसे बनाना बहुत सिंपल, बहुत आसान था। आप बहुत ही ईजिली इसे घर पर बना सकते हैं, घर पर अवेलेबल चीज़ों के साथ, बिना किसी यीस्ट के और साथ ही बिना किसी तामझाम के फटाफट से तैयार हो जाएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इस तरह की यूनिक और इजी रेसिपी आपके लिए मैं लाती रहूँगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें।